दोनी को वैसे तो भारत ने बहुत पसंद किया जाता है हर कोई उनका फैन है जो क्रिकेट को पसंद नहीं करता वो भी दोनी का दिवाना है आखिर हो भी क्यों ना दोनी जैसा खिलाडी पूरे विश्व में कहीं नहीं मिलेगा चाहे आईगे लोग या कोई भी क्रिकेट मैच अगर दोनी मैदान पर होते है तो फैन्स उन्हें देखने मैदान पर जरूर जाते है ये कभी नहीं सुनने को मिलता है कि दोनी को लोग किसी चीज के लिए सुना रहे हो या उन्हें ट्रोल कर रहे हो लेकिन धोनी ने कैसा काम कर दिया जिसके बाद लोग उनसे काफी गुसा हो गए है जी हाँ आपने बिलकुल सही सुना इन दिनों धोनी को लोग चम कर सुना रहे है तो चलिए आपको बताते हैं पूरा मामला है क्या तरसल इन दिनों धोनी अपने परिवार के साथ दुबई में है महेंदर सिंग धोनी की पत्मी साक्षी ने 19 नौमबर को अपना 22 जनम दिन मनाया धोनी इन दिनों अपने पत्मी साक्षी और बेटी जीवा के साथ दुबई में है दुबई में साक्षी के grand birthday party में भारतिय 10 सिस्टार सान्या मिर्जा, उनके पती और पाकिस्तानी क्रिकेटर शुय मलिक, सान्या बिर्जा की बेहन अनम मिर्जा समेत कई लोग शामिल थे जरम दितो साक्षी ने मना लिया, लेकिन अपने जरम दिन में पाकिस्तानी क्रिकेटर शुय मलिक को शामिल करना उनको भारी पड़ गया धोनी के पार्टी में शुय मलिक के शामिल होने के बाद लोग काफी नराज हो गए है लोग कह रहे हैं गदार देश के क्रिकेटर को अपने पार्टी में शामिल करना ये बहुत गलत बाद है धोनी आपसे ये उमीद नहीं थी कई फैस ये भी कह रहे हैं कि पाक क्रिकेटर किसी के सगे नहीं होते धोनी भाई तुम इसे दूर हो कई लोग तो इतने नराज हो गए हैं कि धोनी को वो बाईकॉट करने की मांग कर रहे हैं लोग कह रहे हैं धोनी को आईपियल में सपोर्ट नहीं करेंगे और ना ही उनको कहीं सोशल मीडिया साइट पर फॉलो करेंगे वहीं बर्टेजे पार्टी की बात करें तो बर्टेजे पार्टी में साक्षी गोल्डन कलर की ट्रेस में नजर आई जबकि धोनी ने ब्लैक टीशेट और ब्लू जिन्स पहन रखी थी दोनी ने इसी साल 15 अगस को इंटरनेशनल क्रिकेट को अलविदा कह दिया था दोनी ने अपना आकरी इंटरनेशनल मैट जुलाई 2019 में खेला था जो वर्ल्ड कप का सेमी फाइनल मैस था और भारत को न्यूसिलेंड के खिलाफ हार का सामना करना पड़ा था दोनी जब इस साल आईपेल के दौरान पूछा गया कि क्या ये उनका आखरी आईपेल है तो ने इसका जवाब ना में दिया इसका मतलब दोनी 2021 आईपेल में भी खेलते हुए नजर आएंगे आपके क्या राएं इस वीडियो को लेकर हमें कमेंट सेक्शन पे कमेंट करके जरूर मताईए ऐसी तमाम बड़ी खबरों को देखने के लिए देखते रहें वीके न्यूस